हेलो ऑल, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं कि आपके पार्टनर के लिए ही हम रीडिंग करेंगे। देखेंगे कि आ, KYA WO HAMESHA KE LIYE WAPAS AA RAHE HAI AAPKE PAAS, ठीक है। ये हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है। सो, आज का टॉपिक हमारा बड़ा ही नॉर्मल सा है, बड़ा ही नॉर्मल है लेकिन बड़ा ही अच्छा है, क्योंकि आ, हमेशा के लिए वापस आना हर कोई चाहता है कि उनकी ज़िंदगी में उनके पर्सन वापस आए तो हमेशा के लिए आए, वरना ना आए, है ना। क्योंकि आना जाना आना जाना बहुत सारे लोग परेशान हो जाते हैं, हैं, है ना। तो चलो आज की रीडिंग में हम यही देखने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं रीडिंग को, प्लीज़ गाइड मी। और गाइज़ कल रात मैंने वीडियो अपलोड नहीं किया था, मैंने रीडिंग ही नहीं की क्योंकि कल मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी, आ, सो <laughs> इस वजह से रीडिंग कल नहीं दे पाई। बहुत सारे लोग मैसेज कर रहे थे मैम रीडिंग नहीं आई, सो सॉरी उसके लिए, कल मैं बहुत ज़्यादा बिज़ी थी तो रीडिंग नहीं दे पाई जिसके कारण से। लेकिन आज आप लोगों को रीडिंग मिलेगी, ठीक है, जैसे रेगुलर रीडिंग मिलती है वैसे ही रीडिंग मिलेगी। सो प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत सारे लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनको नहीं लगता कि चैनल सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। सो, उनकी ऐसी <laughs> मर्ज़ी है, लेकिन मुझे जहाँ तक लगता है कि आप हमारे फैमिली के एक मेंबर बनेंगे तो मुझे भी बहुत बहुत अच्छा लगेगा, आप हमारे साथ जुड़ेंगे। चलिए हम देखते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी। जो भी व्यूअर देख रहे हैं क्या उनके पार्टनर उनके पास हमेशा के लिए वापस आ रहे हैं? Please guide me. Okay, ace of cups का कार्ड है। हम्म, please guide me. Okay, the hanged man है। Please guide me. I think camera थोड़ा सा नीचे करना चाहिए, है ना, ताकि कार्ड आपको सही तरीके से दिखे। हम्म, कार्ड कुछ लोगों को नहीं दिखते तो बोलते हैं कि कार्ड नहीं दिख रहे हैं ना, इसलिए मैं कार्ड दिखाती हूँ आपको। Please guide me. Queen of pentacles. Okay, KYA WO WAPAS AA RAHE HAI? KYA WO WAPAS AA RAHE HAI HAMESHA KE LIYE?
Please guide me, please guide me. Eight of wands, wow. <laughs> लगता है कि लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है आप लोगों का। हम्म, please guide me, please guide me. इसके साथ ही गाइज ये भी मैं आपको बता दूं कि जिनको भी मुझसे पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी डिटेल्स दे दी जाएंगी पर्सनल रीडिंग से रिलेटेड, ठीक है। और पर्सनल रीडिंग जो होती है ये एक पेड रीडिंग होती है। Please guide me. The fool, okay. So चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। यहाँ बॉटम ऑफ द डेक है सिक्स ऑफ कप्स। सॉरी <laughs> गला थोड़ा सा मेरा ख़राब हो रहा है। सो, मैं आपको साइन बता देती हूँ। साइन जो है मेरे पास अभी फ़िलहाल मेरे पास है Cancer, Scorpio, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn, Aries, Leo, Sag, ठीक है। तो ये मेरे पास साइन है आ, आप लोगों का, ठीक है ना। तो चलो फिर रीडिंग स्टार्ट करते हैं गाइज। सो यहाँ पे कार्ड्स मुझे क्या बता रहे हैं, मैं थोड़ा सा कैमरा को चाहूँगी कि हाँ सही तरीके से दिखे आप सबको। सो गाइज यहाँ पे जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, एस ऑफ कप्स का कार्ड, देखो यहाँ पे क्या है ना कि आपके पर्सन अभी आपके बारे में सोच रहे हैं, ठीक है। देखो क्या है कि कुछ चीज़ें सोच समझ के करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और वही आपके पर्सन भी कर रहे हैं, सोच समझ के चीज़ों को चाहते हैं कि यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया जाए। हालांकि अभी मैं देखूँ तो आप लोगों का Relationship यहाँ पे स्टक पड़ा हुआ है, यहाँ पे कुछ मुझे नज़र नहीं आ रहा है कि कुछ यहाँ पे मूवमेंट हो रही है, ठीक है। बहुत टाइम से अभी आप लोग नो कांटेक्ट में हो, बहुत सारे व्यूवर्स जो हैं हमारे नो कांटेक्ट सिचुएशन में हैं, कुछ लोग कांटेक्ट में हैं, फिर भी आप लोगों का मिलना नहीं हो पा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है कि जो भी व्यूअर है ना यहाँ पे आप लोग, यहाँ मुझे ये दिख रहा है कि आप लोगों का कनेक्शन, ठीक है, आप लोगों भी कहीं ना कहीं इस आ, इस Relationship में स्टक हो गए हो, ठीक है। इस Relationship में आगे नहीं बढ़ पा रहे हो, एकदम से एनर्जी कुछ ऐसी है कि जहाँ की चीज़ें जहाँ हैं वहाँ की वहाँ रुकी हुई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक कहें तो डिसीज़न लेने का मूड है, लेकिन डिसीज़न लिया नहीं जा रहा है, ना आपकी तरफ से ना ही आपके पर्सन की तरफ से। आपने कहीं ना कहीं अपने दिल में ये रख लिया है कि हाँ अब जो है ना अब मैं तो कुछ कर नहीं सकता या कुछ कर नहीं सकती ज़बरदस्ती, है ना, उनसे मिलने को फोर्स कर नहीं सकती या उनको अपनी ज़िंदगी में वापस लाने के लिए उनको फोर्स नहीं कर सकती या नहीं कर सकता। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपने जो है ना पूरी तरह से एक ईश्वर के ऊपर भी सौंप दिया है, कहे तो गॉड को जो है गॉड के ऊपर भरोसा करके आपने उनको सौंप दिया है। और यहाँ पे मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि वही एनर्जी है, ठीक है, वही गॉड को सौंप दो और फिर जो है ना आप बस इंतज़ार करो, ठीक है। आपको ऐसा फील हो रहा है, ऐसा लगता है आपको कि मेरी ज़िंदगी में शायद इंतज़ार ही लिखा है, मैं इंतज़ार कर रही हूँ या कर रहा हूँ, है ना, लेकिन उससे जो है ना कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको ऐसा फील होता है, ठीक है। और आपकी फीलिंग्स है, आपके इमोशंस हैं, यहाँ पे आ, नहीं फील हो रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे आ, यही है, कार्ड्स बता रहे हैं कि आप भी कहीं ना कहीं उसी तरह से अपने पर्सन पे भरोसा करके बस बैठे हो, इंतज़ारिंग ही इंतज़ार यहाँ पे चल रहा है, ठीक है ना। सो यहाँ पे कार्ड्स ये बता रहे हैं मुझे कि आपके जो पार्टनर हैं, आपके पार्टनर जो हैं, कहीं ना कहीं आप भी उनसे बात करने की कोशिश कर रहे हो। यहाँ पे नो कांटेक्ट में होने की वजह से कहीं ना कहीं आप आ, किसी ना किसी तरीके से बात तो करना चाहते हो, ठीक है। और यहाँ पे जो है मुझे लग रहा है कि आप लोगों का, मैंने जैसा कि पहले भी कहा कि आप लोगों का Relationship जो है लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, बहुत ज़्यादा दूरियाँ हैं आप दोनों के दरमियाँ, है ना। और यहाँ पे बहुत सारे व्यूवर्स यहाँ पे मैरिड भी हैं, कुछ लोग अनमैरिड भी हैं, क्योंकि दोनों ही कार्ड्स मेरे पास हैं, कुछ लोग मैरिड, कुछ लोग अनमैरिड, ठीक है, और कुछ लोग मैरिड पर्सन से डील भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे मुझे यही दिख रहा है कि आपके जो आपकी जो एनर्जी है आपके अनुसार मुझे ये कार्ड्स क्लियर बता रहे हैं कि आप अपने पर्सन से काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हो अभी, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहे हो कि हाँ वो मुझे कॉल करे, मुझे मैसेज करे, मुझसे मिलने आए, इस Relationship के बारे में कुछ ना कुछ मुझे डिसीज़न दे, एटलीस्ट क्लियर तो करे कि हाँ आ, क्या चाहता है या का, क्या चाहती है, है ना। तो आप कहीं ना कहीं इससे अटैच हो, है ना, आपने अपने पर्सन से यही जो है आपको बस यही चाहिए कि हाँ वो मुझे मेरा हक दे, है ना, जो आपका हक है वो आपको हक दे, है ना। आपके दिल में हमेशा ही ये चीज़ें बनी रहती हैं कि हाँ क्यों ये पर्सन मेरे साथ फेयर नहीं करता, है ना, क्यों अनफेयर होता है मेरे साथ बार बार, कहीं ना कहीं आपके दिल में ये सारी चीज़ें बैठी हुई हैं, है ना। तो यहाँ मुझे ये दिख रहा है और कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं आपके आ, कि आप लोग सोलमेट कनेक्शन में हो, बहुत सारे व्यूवर्स सोलमेट कनेक्शन में हैं, अपने सोलमेट से डील कर रहे हैं, है ना। और बहुत यहाँ पे जो है ना कॉल वगैरह के आने का वेट चल रहा है, उनके वापस आने का वेट चल रहा है, क्योंकि आपको प्रपोज़ल चाहिए, आपको अपने पर्सन से कमिटमेंट चाहिए, मैरिज का कमिटमेंट आपको चाहिए, है ना। लेकिन आपके पर्सन यहाँ पे मैरिज के कमिटमेंट के वक्त क्या हो जाते हैं, हैंगमैन हो जाते हैं, यानी कि यहाँ पे रुक जाते हैं, यहाँ पे कोई आपको डिसीज़न नहीं देते, कुछ यहाँ कमिटमेंट नहीं देते कि हाँ मुझे करना भी है कि नहीं करना है, ना येस बोलते हैं ना नो बोलते हैं, है ना। तो यहीं पे ये पर्सन स्टक हैं, आपको कुछ पता नहीं चलता कि इनके माइंड में चल क्या रहा है, चाहते क्या है, है ना। बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो ये पर्सन छुपा के रखते हैं, ठीक है, ये क्लियर नहीं बोलते, ठीक। तो मुझे यहाँ पे कार्ड्स ये बता रहे हैं। वही मैं आपको देखूँ तो आप बहुत ही क्लियर हो अपनी ज़िंदगी में। अब आप जो है ना, यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि आप इतने ज़्यादा इनोसेंट पर्सन हो कि किसी पे भी भरोसा कर लेते हो, किसी पे भी भरोसा, है ना। तो यहाँ पे बहुत ही आप सॉफ्ट हार्ट पर्सन हो, बहुत ही खूबसूरत से ईश्वर पे भरोसा करने वाले हैं ना। आपको ऐसा लगता है जैसे कि वही मुझे अब राह दिखाएगा, जो भी है ईश्वर ही मुझे राह दिखाएगा, और उसके कहने के ऊपर से ही मैं आ, उसके इंडिकेशन कुछ आपको ऐसे दिखते होंगे कि हाँ आपको ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, आपकी ज़िंदगी में ऐसे नहीं ऐसे हो रहा है, है ना। चाहते आप कुछ हो लेकिन हो कुछ और जाता है, क्योंकि वो ईश्वर की मर्ज़ी होती है। और आप कहीं ना कहीं ये समझते हो कि हाँ ये ईश्वर की मर्ज़ी है, तभी मैं इस पर्सन से इतना कनेक्ट हूँ अभी तक, और ईश्वर मुझसे क्या चाहते हैं आपको खुद पता चलता होगा, ठीक है। सो आपकी आस्था है इसमें। चलो और देखते हैं। Please universe guide me, please guide me. Seven of swords, okay. Please universe please guide me. Gemini Libra Aquarius है यहाँ पे, ठीक है। और मैंने ऊपर के साइन में, ऊपर के कार्ड्स में मैंने आपको आ, सारे साइन बताए थे, सिर्फ आ, यहाँ पे जो है ना मेरे पास एयर नहीं था, जो कि अब आ भी गया है मेरे पास। The tower, hmm, okay, please guide me. Three of cups, okay, please. Knight of Pentacles, okay, please guide me.
Ten of swords. हम्म तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ बॉटम ऑफ द डेक है किंग ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है। किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। कार्ड I think camera अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रहा है। हाँ, अब है, दिख रहा है आपको किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है, ठीक है। चलो रीडिंग स्टार्ट करते हैं गाइज। यहाँ पे देखो क्या कार्ड्स मुझे बता रहे हैं। पहले तो यहाँ पे जो है आप दोनों के दरमियान एक तो जो है लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है, दूसरा इसमें थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, है ना। थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट है, यानी कि कोई तीसरा बंदा या बंदी है, इनके फैमिली मैटर है या फिर इनका कुछ है, लेकिन थर्ड पार्टी सिचुएशन है यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि थर्ड पार्टी है ना, थर्ड पार्टी की वजह से आप दोनों का कनेक्शन यहाँ पे नहीं बन पा रहा है। क्यों नहीं बन पा रहा है? क्योंकि थर्ड पार्टी जो है आपके पर्सन को, यहाँ पे देखो, आपके पर्सन को कहीं ना कहीं उनके माइंड में उनका ब्रेन वॉश तो होता ही है, और ब्रेन वॉश कुछ इस तरीके से होता है कि उसने तुम्हें चीट किया, उसने तुम्हें धोखा दिया, तुम्हें कुछ और चाहिए था लेकिन उसने कुछ और दिया तुमको, है ना। तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के माइंड में ये सारी चीज़ें जो है ना बैठाई जा रही हैं कि जहाँ आपको स्टैंड लेना चाहिए था, जहाँ आपके पर्सन को आपके लिए स्टैंड लेना चाहिए था, वहाँ उन्होंने स्टैंड नहीं लिया है, ठीक है ना गाइस। सो यहाँ पे मुझे कार्ड्स ये बता रहे हैं। सो यहाँ यही मुझे कार्ड्स क्लियर कट में बता रहे हैं कि आपके पर्सन के साथ आपका जो कनेक्शन है यहाँ पे, ठीक है, आपका जो कनेक्शन है यहाँ थर्ड पार्टी की वजह से आप दोनों नहीं मिल पा रहे हो, ठीक है। आपके पर्सन यहाँ पे, आपके पर्सन आपसे मिलना चाहते हैं, ठीक है। यहाँ थ्री ऑफ कप्स है, यहाँ नाइट ऑफ पेंटिकल्स है, है ना, मिलना चाहते हैं, लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे इस पर्सन को, इस पर्सन को आपके खिलाफ भड़काया जा रहा है कि नहीं तुम्हें नहीं मिलना चाहिए क्योंकि वो पर्सन सही नहीं है, है ना। देखो यहाँ पे द टावर का कार्ड आ गया, इसका मतलब तीसरा पार्टी एंटर हो गया और इसने बकवास अपनी शुरू कर दी है, ठीक है। तो यहाँ पे वही है कि आपके पर्सन को कहीं ना कहीं आपको भी किसी के द्वारा भड़काया गया होगा उस टाइम, और अभी भी, अभी भी करंट एनर्जी में मैं देखूँ तो किस कोई ऐसा पर्सन है जिसने आपको, आपके खिलाफ जो है यहाँ पे आपके पर्सन को भड़काया है या अभी भी भड़काने का सिलसिला जारी है, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ये दिख रहा है कि हालांकि आपके पर्सन जो है आपसे मिलना चाहते हैं, देखो थ्री ऑफ कप्स का कार्ड है जो कि आपके साथ मुझे दिख रहा है कि आपके पर्सन आपके साथ जो है वो टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, जो टाइम इन्होंने आपके साथ कभी इंजॉय किया है, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि हाँ ये पर्सन वापस आ कर के इंजॉय करना चाहते हैं आपके साथ, पार्टी शार्टी, घूमना, बर्थडे, एनिवर्सरी, है ना, ये सब सेलिब्रेशन जो है यहाँ पे करना चाहते हैं। लेकिन क्या है कि थर्ड पार्टी यहाँ पे नहीं चाहती है और थर्ड पार्टी की वजह से ही आपके पर्सन आपसे कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। और आप हो यहाँ पे कि वेट कर रहे हो अपने पर्सन के कांटेक्ट करने का, तो यहाँ मुझे कार्ड्स क्लियर बता रहे हैं नाइट ऑफ पेंटिकल्स। यहाँ पे आपके पर्सन, देखो टेन ऑफ सॉर्ट्स का कार्ड है गाइज, यहाँ पे इस पर्सन को फोर्स किया जा रहा है कि नहीं आपको नहीं करना है, नहीं जाना है, नहीं मिलना है, उसकी ज़िंदगी में जाना ही नहीं है। आपके पर्सन को यहाँ पे फोर्स किया जा रहा है, ठीक है, कि नहीं आपको ये, अगर आप उनकी ज़िंदगी में जाते हो तो आप अपने लिए ही गड्ढा खोदोगे, ठीक है। सो यहाँ पे आपके पर्सन का दिल यहाँ पे टूट रहा है, यहाँ पे मुश्किलें आ रही हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं जो है थर्ड पार्टी इतना ज़्यादा इनका माइंड शार्प है कि आपके पर्सन का माइंड चेंज करने में ये सफल भी हो रहे हैं। लेकिन आ, लेकिन मैं देखूं तो यहाँ पे आ, जो कार्ड्स हैं वो बता रहे हैं कि आपके पर्सन आपकी ज़िंदगी में आएंगे, ठीक है। यहाँ पे नाइट ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। मेरे ख्याल से आप लोगों के आ, जो है ज़िंदगी में आपके पर्सन इन और आउट इन और आउट करते रहते हैं। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे ये भी बता रहे हैं कि आ, आपके पर्सन जो है यहाँ पे आ, देखो गाइस, कार्ड्स के अनुसार मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन को आने में बहुत ज़्यादा वक्त लगेगा। मैं इतनी जल्दी नहीं बता सकती कि हाँ ये पर्सन इतने ही दिन में आ जाएंगे, लेकिन इनको वक्त लगेगा, आएंगे लेकिन आपको वक्त लगेगा, इनको वक्त लगेगा, क्योंकि ये पर्सन जो है अभी जो है चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, उसको आ, समझ रहे हैं, उसके बाद ही ये पर्सन कोई एक्शन लेने के मूड में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं, ठीक। और यहाँ पे देखो गाइज जो कार्ड है फाइव ऑफ कप्स का कार्ड, ये पर्सन देखो ये मिलना तो चाहते हैं लेकिन क्या है यहाँ पे सैडनेस, उदासी है ना। ये पर्सन बहुत ज़्यादा उदास है अपनी ज़िंदगी में, ये पर्सन बहुत ज़्यादा परेशान है अपनी ज़िंदगी में, है ना। देख रहे हो यहाँ पे टू ऑफ सॉर्ट्स, डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं, थर्ड पार्टी के कारण से ये पर्सन डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं। ये पर्सन मिलना चाहते हैं, देखो यहाँ पे जो है फाइव ऑफ कप्स का कार्ड, ये इमोशनली कनेक्ट हैं आपसे, लेकिन क्या हो रहा है कि जब मिलने की बारी आती है तो ये पर्सन का माइंड चेंज हो जाता है। माइंड चेंज क्यों हो जाता है? क्योंकि यहाँ पे थर्ड पार्टी है इनका ब्रेन वॉश करने के लिए, यहाँ पे क्रॉस रोड पे खड़े हो जाते हैं। जब भी आपके लिए डिसीज़न लेना होता है तब ये क्रॉस रोड पे खड़े हो जाते हैं। देखो सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है, इस पर्सन को कन्फ्यूज़न हो जाता है, इस पर्सन को समझ में ही नहीं आता कि मुझे क्या करना चाहिए, मुझे एक्शन लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, क्या वो स्टेप लेना ज़रूरी है, क्या कुछ करना ज़रूरी है जिससे मैं और मेरा पार्टनर एक साथ आ सकते हैं। सो, इस पर्सन को कुछ यहाँ पे क्लियर नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से ये पर्सन मिल नहीं पाते हैं, ठीक है ना। तो चलो और कार्ड्स देखते हैं कि क्या ये आपकी ज़िंदगी में वापस आ रहे हैं। आ, ये तो खैर <laughs> दूसरा टॉपिक हो गया, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि क्या वो आपके लिए हमेशा के, आपके पास हमेशा के लिए वापस आ रहे हैं। सो, चलो प्लीज़ गाइड मी। सो यहाँ पे द वर्ल्ड का कार्ड है, ठीक है। यहाँ पे मैंने कहा कि ये पर्सन वापस आएंगे लेकिन इनको वक्त लगेगा, ठीक है। द वर्ल्ड का कार्ड मुझे बता रहा है कि हाँ चेंजेस तो आने वाले हैं आपके और आपके पर्सन की ज़िंदगी में। यहाँ पे चेंजेस आएंगे और आप दोनों ही, आप दोनों ही मिलोगे, आपके पर्सन आपके पास वापस आएंगे। लेकिन, लेकिन अगेन मैं कहूँगी कि यहाँ पे आपको वक्त लगेगा, यहाँ पे आपको इंतज़ार ज़्यादा करना पड़ सकता है, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पे साइकिल अभी शायद आप लोगों का कंप्लीट नहीं हुआ है। मैंने कहा ही कि आप लोगों का कनेक्शन जो है यहाँ पे सोलमेट का कनेक्शन है, ठीक है ना। चलो और देखते हैं। द हर्मिट, वाव, देखो गाइस यहाँ पे आपके पर्सन भी कहीं ना कहीं अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं। देख रहे हो डेविल का कार्ड है यहाँ पे, देख रहे हो ना, यहाँ डेविल का कार्ड है। तो यहाँ पे गाइस कार्ड्स मुझे बता रहे हैं कि आपके पर्सन कहीं ना कहीं अपने आप को, अपनी खुशियों को छोड़ करके अपने आप को हील कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उनको भी ये Relationship चाहिए, है ना, आप चाहिए, आपके साथ उनका साथ चाहिए, है ना। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन आपसे अभी भी अटैच है और वो आपसे मिलना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि आपसे नहीं मिलना चाहते हैं। यहाँ पे ना मिलने का कारण बस थर्ड पार्टी है और कुछ नहीं है, ठीक है ना गाइस। सो मेरे पास कार्ड्स हैं, मेरे पास एक कार्ड जो है ना नीचे गिर गया है, वेट। सो, चलो आ, मेरे पास ये कार्ड नीचे गिरा था, सो मैं अभी कार्ड ये नहीं लूँगी क्योंकि बहुत सारे लोगों का दिमाग मैं जानती हूँ, है ना। कुछ लोगों को तो मैं कार्ड दिखाती हूँ फिर भी उन लोगों को यकीन नहीं होता, बोलते हैं कि नंबर लगा देती हैं। <laughs> उनकी सोच पे हंसी आती है मुझे। Please guide me. Okay, the emperor. Okay so guys यहाँ पे देखो कार्ड्स मुझे यही बता रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं, ठीक है, यहाँ पे डिसीज़न लेंगे और स्ट्रिक्ट होंगी तब जाके जो है ना ये पर्सन यहाँ पे डिसाइड कर पाएंगे। क्योंकि यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि ये कुछ स्ट्रिक्ट डिसीज़न लेने के बारे में सोच रहे हैं और अपने आप को हील भी कर रहे हैं, उस लायक बना भी रहे हैं। तो मुझे जहाँ तक कार्ड्स के एनर्जी के अनुसार पता चल रहा है कि हाँ ये पर्सन जो है एक्शन लेंगे, लेकिन आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। इन कार्ड्स में कोई जल्दबाजी का मुझे नहीं दिख रहा है। पहले ये पर्सन खुद को हील करेंगे, उसके बाद ही आपसे मिलेंगे। और हमेशा के लिए वापस आ रहे हैं कि नहीं, हमेशा के लिए वापस आएंगे, लेकिन बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। सो ये है।
सो, ये रही गाइज आज की रीडिंग। सो मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, दोपहर की रीडिंग में मिलते हैं। Thank you so much, bye.